हम पढ़ने वाले हैं परम्यूटेशन के बारे में। हमने आई थिंक क्लास इलेवन ट्वेल्थ में ये टॉपिक पढ़ा हुआ है। आईडीजी की जब प्रिपरेशन कर रहे थे आई थिंक आपने तब भी परम्यूटेशन के बारे में पढ़ा होगा कि भैया एक इंडियन क्रिकेट की टीम है, उसके सारे परम्यूटेशन आप निकालो कि भैया किस बैट्समैन को किस ऑर्डर में भेज सकते हैं, तो सारे परम्यूटेशन निकालो। सीखा था कभी? हाँ भैया सीखा तो था, पर आईडीजी क्लियर हुआ नहीं तो भूल गए हैं अब। चलो भूल गए तो कोई दिक्कत नहीं। मान लो आपके पास वन टू थ्री तीन नंबर आपको दे रखे हैं और आपको बोल रहा है कि इसके जितने भी परम्यूटेशन है उसको मुझे बताओ कितने परम्यूटेशन हैं इसके। तो मुझे बताए एक परम्यूटेशन इसका ये हो सकता है कि वन टू थ्री, हाँ जी भैया। एक हो सकता है इसका वन थ्री टू, हाँ जी भैया। एक हो सकता है इसका टू थ्री वन, हाँ जी भैया। एक हो सकता हो सकता है इसका two one three, three one two और थ्री टू वन। छह परम्यूटेशन इसके निकल गए और यही मुझे क्या कराने हैं, प्रिंट करवाने हैं। कैसे कर सकते हो आप? ब्रेक लीजिए पांच मिनट का, सोचिए कि आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो एरे आपको गिवन होगा इसके अंदर सारे डिस्टिंक्ट नंबर प्रेजेंट होंगे, मतलब सारे नंबर डिफरेंट होंगे एक दूसरे से। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। तो सोचो आपका लॉजिक क्या होगा, इससे ही आपको यह बेनिफिट मिलेगा जब मैं आपको सॉल्यूशन समझाने जाने जाऊंगा तो आपको वो चीजें ज्यादा सेंस बनाएंगी। ब्रेक लीजिए, आई होप आपने सोचा होगा, सोच लिया? हाँ जी भैया। चलो मेरे पास तीन नंबर है, हाँ जी भैया। तो मुझे पता है इसके टोटल थ्री फैक्टोरियल परम्यूटेशन बनेंगे, जो कितने होते हैं, छह, तभी छह बने थे, है ना। अगर चार नंबर होते, अगर यहां पे चार नंबर दिए होते तो टोटल ट्वेंटी फोर अलग अलग परम्यूटेशन बनते। क्लियर? हाँ जी भैया। अगर दो नंबर होते तो टू फैक्टोरियल दो ही बनते। अगर मैं थ्री फोर की बात करूं, ठीक, दो नंबर, तो इसके टोटल कितने परम्यूटेशन होंगे, एक थ्री फोर, अरे एक फोर थ्री, यही दो होंगे। हाँ जी भैया। और सिंगल नंबर का कितना होगा, एक ही होगा। अगर एक नंबर दे रखा है एक ही उसका आंसर होने वाला है। हाँ जी भैया। अब रियल वर्ल्ड में हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं भैया? रियल वर्ल्ड में तो हम ऐसी डिजिट को आगे पीछे घुमाते रहते हैं और जनरेट करते रहते हैं। अब प्रॉपर मैंने कोई मेथड अभी तक जनरेट नहीं किया है। देखो अगर कोड लिखना है मेरे पास तो मेरे पास एक प्रॉपर कोड टाइप का ये प्रॉपर एक पैटर्न मुझे क्रिएट करना पड़ेगा कि कैसे मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूं, क्योंकि एक ही पैटर्न अगर मेरे पास आ गया तो उसको फॉलो करते हुए मैं सारे सॉल्यूशन निकाल सकता हूं। निकाल सकता नहीं निकाल सकता? हाँ जी भैया। तो मुझे कोई पैटर्न क्रिएट करना पड़ेगा, तो कैसे मैं कर सकता हूं? मैं अगर आपको बोलूं कि भैया मुझे पता है ये तीन नंबर है, तो भैया तीन नंबर आउटपुट पे आएंगे, ठीक। हाँ जी भैया। अब ये जो हमारा फर्स्ट प्लेस है, इसके यहां पे क्या क्या आ सकता है? यहां पे ये फर्स्ट प्लेस में भैया यहां पे वन भी आ सकता है, हाँ जी, यहां पे टू भी आ सकता है, हाँ जी, और यहां पे थ्री भी आ सकता है। तो इनमें से कोई भी एक नंबर यहां पे प्रेजेंट हो सकता है। मान लो मैंने टू को लिख दिया, ठीक। अब मेरे पास दो प्लेसेस बची हैं, ठीक। यहां पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं? वन आ सकता है, जी हाँ भैया। टू आ सकता है, नहीं, क्योंकि टू ऑलरेडी आ चुका है। थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया।
ठीक, अब वन और थ्री में से यहां पे कोई भी आ सकता है। तो भैया अगर मैंने थ्री को सेलेक्ट कर दिया तो टू थ्री हो गया। हाँ जी भैया, अब मेरे पास एक स्पेस खाली है। ठीक, अब इस स्पेस में कौन आ सकता है? वन आ सकता है, हाँ जी भैया। टू आ सकता है, नहीं, क्योंकि टू ऑलरेडी आ चुका है। थ्री आ सकता है, नहीं भैया, थ्री भी आ चुका है। तो भाई टू थ्री वन आपका एक निकल लिया। ऐसे आप बाकी भी निकाल सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस फर्स्ट प्लेस में, मैं अगर वन को सेलेक्ट कर देता तो भाई अगर वन यहां पे आता तो मेरे पास दो प्लेस खाली खाली बचती। यहां पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं? वन आ सकता है, नहीं। टू आ सकता है, हाँ जी भैया टू आ सकता है। थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया थ्री भी आ सकता है। तो इन दोनों में से कोई भी यहाँ पे आ सकता है। तो भाई अगर मैंने थ्री को सेलेक्ट कर लिया मान लो, अब मेरे पास एक जगह खाली है, क्या यहाँ पे वन आ सकता है? नहीं। टू आ सकता है, हाँ जी भैया। थ्री आ सकता है, नहीं, क्योंकि थ्री ऑलरेडी आ चुका है। तो इस तरीके से मैंने एक और नंबर को जनरेट कर लिया। तो क्या हम यहाँ पे कोई पैटर्न देख पा रहे हैं, कुछ देख पा रहे हैं, कुछ सोच पा रहे हैं हम? अगर मैं आपको चार नंबर दे दूं थ्री फोर फाइव एट, ठीक, बोलूंगा इसके सारे परम्यूटेशन को जनरेट करके दिखाओ, तो आप कैसे दिखाओगे? मुझे पता है चार नंबर आएंगे आउटपुट पे, चार ही आएंगे, हाँ जी भैया। इस प्लेस में कौन कौन आ सकता है? थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया, फोर भी आ सकता है, फाइव भी आ सकता है और एट भी आ सकता है, हाँ जी। अब मान लो यहां पे मैंने फोर को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, अब मेरे पास तीन स्पेस खाली है। इस वाली स्पेस में कौन कौन आ सकता है? थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया। फोर आ सकता है, नहीं, क्योंकि फोर ऑलरेडी आ चुका है, ठीक। फाइव आ सकता है, हाँ जी भैया। एट भी आ सकता है, हाँ जी भैया। तो इन तीनों में से यहाँ पे कोई भी आ सकता है। तो मान लो मैंने फाइव को सेलेक्ट कर लिया, तो अब मेरे पास है फोर फाइव और दो स्पेस खाली। यहां पे कौन सा आ सकता है? थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया। फोर आ सकता है, भैया फोर ऑलरेडी आ चुका है। फाइव आ सकता है, नहीं भैया, क्योंकि फाइव भी ऑलरेडी आ चुका है। एट आ सकता है, हाँ जी भैया। तो भैया यहाँ पे इन दोनों में से कोई भी आ सकता है। मान लो मैंने एट को सेलेक्ट कर लिया, तो अब मेरे पास बचा है फोर फाइव एट और एक लास्ट स्पेस। फिर से वही, क्या यहाँ पे थ्री आ सकता है? हाँ जी भैया। क्या फोर आ सकता है? नहीं। फाइव आ सकता है? नहीं, क्योंकि फाइव ऑलरेडी आ चुका है। एट आ सकता है? नहीं, एट ऑलरेडी आ चुका है। तो इस तरीके से मैंने नंबर जनरेट कर लिया। तो क्या हमने कुछ पैटर्न बनाने की कोशिश करी कि एक स्पेस में मैं देख लूंगा कि इसमें कौन कौन से नंबर आ सकते हैं। एक ऐसा खाली होगा, यहां पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं? वन टू थ्री, इनमें से कोई भी यहां पे आ सकता है, ठीक, हाँ जी। अगर मैं टू को ले लेता हूं, ठीक है, उसके बाद मुझे अगले स्पेस पे जाना है भरने, और वहां पे मैं जब नंबर भर रहा हूं, ठीक है, फिर से मैं चेक करूंगा कि वन टू थ्री में से कौन कौन यहां पे आ सकता है। तो मैं बोलूंगा वन भी आ सकता है, टू नहीं आ सकता क्योंकि टू ऑलरेडी आ चुका है। तो मतलब कहीं ना कहीं मुझे टू का ट्रैक रखना पड़ेगा कि भैया ये नंबर आ चुका है, ठीक। थ्री आ सकता है, हाँ जी भैया, तो इन दोनों में से कोई भी आ सकता है। अगर मैं वन को सेलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है, ठीक, अब मेरे पास लार्ज स्पेस बचा है, फिर से खुद को सेम कहानी पूछूंगा, क्या यहां पे वन लिख सकता हूं? नहीं। टू लिख सकता हूं? नहीं। थ्री लिख सकता हूं? हाँ। तो हमने एक पैटर्न बना दिया। अब इसको हम कोड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, कैसे इसको एक प्रॉपर लॉजिक के वे में लिखेंगे, वो हम सोचते हैं। आई थिंक यहां तक तो आई थिंक सभी बच्चों को क्लियर होगा। हाँ जी भैया, इसको मिटा देते हैं, चलो मिट गया, चलो ठीक। मान लीजिए ऐसे करके ये एरे आपको गिवन है वन टू और थ्री, ठीक। इसके सारे परम्यूटेशन आपको जनरेट करने हैं और उसको आप स्टोर करा रहे हो एक एरे के अंदर, ठीक है। हाँ जी भैया, जिसको मैं प्रिंट करवा दूंगा, ठीक। ये भी तीन ही साइज का होगा, हाँ जी भैया, अगर ये तीन साइज का ये भी तीन, अगर ये चार साइज का तो ये भी चार, ठीक। हाँ जी भैया, अब मुझे पता है कि इस स्पेस में कौन कौन से नंबर आ सकते हैं। यहां पे इसके अंदर, इसके अंदर वन भी आ सकता है भैया, टू भी आ सकता है और थ्री भी आ सकता है, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैं वही बोल रहा हूं, अगर इस प्लेस में वन आ जाता है तो ये कैसे दिखेगा, कुछ ऐसी दिखेगा कि वन टू और थ्री, क्लियर। हाँ जी भैया, तो मैंने यहां पे वन लिख दिया क्योंकि वन मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक। हाँ जी भैया, मैंने बोला यहां पे टू भी आ सकता है, तो मुझे सारी चॉइसेस उसको देनी पड़ेगी कि यहां पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, क्लियर। हाँ जी भैया, तो वन टू और थ्री, अगर मैं टू को ले लेता हूं तो यहां पे क्या आ जाएगा, वन सॉरी टू आ जाएगा। <laughs> ओके, हाँ जी भैया, टू आ गया। मैं यहां पे थ्री को भी लिख सकता हूं, किसको भी लिख सकता हूं, थ्री को भी लिख सकता हूं। तो अगर थ्री आता है तो कैसे दिखेगा कि भैया थ्री को अगर मैं सेलेक्ट कर लेता हूं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, ये एक एरे है वन टू थ्री, हाँ जी, और यहां पे क्या आ चुका है, यहां पे क्या आ चुका है, थ्री आ चुका है, ऐसे, क्लियर। हाँ जी भैया, तो मैं अभी तक इसको बता दूंगा कि यहाँ पे वन आ चुका है, टू और थ्री अभी बाकी है। इसको बता दूंगा टू आ चुका है, वन और थ्री बाकी है। इसको बता दूंगा थ्री आ चुका है, ठीक है, वन और टू बाकी है, क्लियर। हाँ जी भैया, अब मुझे ये वाली प्लेस भरनी है। यहाँ पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, क्या यहाँ पे वन आ सकता है, क्योंकि वन ऑलरेडी आ चुका है, उसके ऊपर मैंने टिक मार्क लिखा हुआ है, टिक, कि हाँ भाई तुम आ चुके हो ऑलरेडी। क्या वहां पे टू आ सकता है, यहाँ पे, हाँ भैया टू आ सकता है, तो भैया यहाँ पे टू आ सकता है, तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया वन टू थ्री, हाँ जी भैया वन टू और ऐसे, क्लियर है। हाँ जी भैया, वन भी आ चुका है, टू भी आ चुका है, ठीक। और यहां पे क्या इस प्लेस में और कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, टू तो देख लिया, क्या थ्री भी आ सकता है, हाँ थ्री भी आ सकता है, यहां पे थ्री भी आ सकता है, तो थ्री के लिए भी कर दिया मैंने ऐसे वन टू थ्री। यहां पे मैंने बता दिया कि भैया यहां पे वन आ चुका है, थ्री आ चुका है और ये वाली प्लेस अभी खाली है, ठीक। तो इसको बता दूंगा वन आ चुका है, थ्री आ चुका है, क्लियर है। हाँ जी भैया क्लियर है, क्योंकि इस प्लेस पे टू भी आ सकता था, थ्री भी आ सकता था, तो टू के लिए भी लिख दिया, थ्री के लिए भी लिख दिया, क्लियर। सेम अगर इसकी बात करूं, ठीक है, इस इस वाली पोजीशन में कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, क्या वन आ सकता है, हाँ, क्योंकि अब वन अभी तक मैंने लिखा नहीं है, तो मैं उसको बता रहा हूं कि वन आ सकता है।
तो टू वन, ये स्पेस अभी खाली है, वन अगर मैं लिखता। और क्या आ सकता था यहाँ पे, क्या इस स्पेस में टू आ सकता था? क्योंकि टू ऑलरेडी आ रखा है। क्या इस स्पेस में थ्री आ सकता है? हाँ भैया थ्री आ सकता है। तो भैया लो थ्री के लिए मैंने लिख दिया वन टू थ्री, हाँ जी भैया टू थ्री, और ये स्पेस ऐसे क्लियर है। हाँ जी भैया, तो इसको बता दूंगा यहाँ पे अभी टू और वन आ चुके हैं। यहाँ पे कौन कौन सा आ चुके हैं, टू और थ्री, तो टू और थ्री के ऊपर टिक मार्क, टू में पहले था, थ्री में भी टिक मार्क। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। इसको थोड़ा सा ऊपर खिसका देता हूं, हाँ जी थोड़ा और खिसका देते हैं यार, हाँ जी ठीक। अब इसकी बात कर लेते हैं, ये वाली प्लेस मुझे भरनी है। यहां पे कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, वन आ सकता है यहाँ पे, हाँ जी भैया, टू भी आ सकता है, हाँ जी भैया, थ्री आ सकता है, नहीं क्योंकि थ्री ऑलरेडी आ चुका है। तो यहाँ पे वन आ सकता है या फिर टू आ सकता है। तो वही मैं उसको बार बार पूछ रहा हूं, चीजों को ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करना चाहिए, सिंपल रखो। क्लियर? हाँ जी भैया। तो भैया अगर वहां पे मैं वन को लिख देता हूं तो थ्री वन ऐसे दिखेगा, हाँ जी भैया। तो इसको बताना पड़ेगा भैया यहाँ पे वन और थ्री आ चुका है। इसकी अगर बात करूं, अगर यहां पे मैं टू को डाल देता हूं कैसे दिखेगा, वन टू और थ्री, ठीक, हाँ जी भैया। और ये दिख जाएगा मेरा थ्री आ चुका है और टू को मैंने ले लिया है। अब मेरा लास्ट स्पेस बचा हुआ है। यहां पे मुझे बताना पड़ेगा कौन कौन सा आ चुके हैं, एक मेरा थ्री आ चुका था और एक मेरा टू आ चुका है। क्लियर है ये? हाँ जी भैया ये क्लियर है। अब मैं यहां पे प्रेजेंट हूं। अब यहां पे कौन सा नंबर आ सकता है इस पोजीशन में, बताइए इस पोजीशन में कौन कौन सा नंबर आ सकता है बताइए। वन आ सकता है क्या यहाँ पे? नहीं। टू आ सकता है क्या यहाँ पे? नहीं। थ्री आ सकता है? हाँ जी भैया थ्री आ सकता है। तो थ्री वहां पे अगर आ गया तो ये कुछ ऐसा दिखेगा कि वन टू थ्री, हाँ जी भैया, और यहाँ पे वन टू और थ्री को मैंने भर दिया है। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब और तो कोई आ नहीं सकता, तो भैया वन भी आ चुका है, टू भी आ चुका है, थ्री भी आ चुका है। अब इसकी बात कर लेते हैं, यहां पे कौन सा नंबर आ सकता है बताइए इस पोजीशन पे? क्या वन आ सकता है वहां पे? नहीं। टू आ सकता है? हाँ, क्योंकि टू अभी तक मैंने देखा नहीं है यहां पे इस पोजीशन में, ठीक है, टू अभी तक आया नहीं है, तो टू यहां पे आ सकता है। वही मैंने कर दिया वन टू थ्री, वन थ्री और टू। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो ये भी आ चुका है, ये भी आ चुका है और ये भी आ चुका है, ठीक, हाँ जी भैया। क्या यहां इस पोजीशन में थ्री आ सकता है? नहीं, क्योंकि थ्री ऑलरेडी आ चुका है। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मैं इस पे आता हूं, इस पोजीशन में कौन आ सकता है? वन आ सकता है? नहीं, क्योंकि वन ऑलरेडी आ चुका है। टू आ सकता है? नहीं, क्योंकि टू ऑलरेडी आ चुका है। थ्री आ सकता है? हाँ थ्री आ सकता है, क्योंकि थ्री अभी तक आया नहीं है, तो मैं उसको वही बोलूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर।
टू वन, और किसको भरा है मैंने वहां पे, थ्री को भरा है, तो वन भी आ चुका है, टू भी आ चुका है, थ्री भी आ चुका है। ठीक, अब इसकी बात कर लेते हैं, इस पोजीशन में कौन सा नंबर आ सकता है, वन आ सकता है, नहीं, हाँ वन आ सकता है क्योंकि वन अभी तक आया नहीं है कहीं भी। ठीक, हाँ जी, तो वन आ सकता है, वही मैं यहां पे करने वाला हूं, वन टू थ्री, ये भी आ गया, ये भी आ गया और ये भी आ चुका है। ये अब ऐसे दिखेगा टू थ्री वन, क्लियर है? हाँ जी भैया। अब इसकी बात कर लेते हैं कि यहां पे कौन सा नंबर आ सकता है इस प्लेस पे। ठीक है, वन आ सकता है, नहीं, टू आ सकता है, हाँ, तो टू के लिए मैंने लिख दिया वन टू थ्री, वन भी आ चुका है, टू भी आ चुका है, थ्री भी आ चुका है, थ्री वन और टू, क्लियर है? हाँ जी भैया। इस पोजीशन में थ्री आ सकता नहीं क्योंकि थ्री भी ऑलरेडी विजिटेड है। इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया। अब लास्ट वाला बचा है, यहां पे कौन सा नंबर आ सकता है इस पोजीशन में, वन आ सकता है, हाँ, क्योंकि वन अभी तक देखा नहीं है। वन टू थ्री और थ्री टू और वन, क्लियर है? हाँ जी भैया। तो मैंने एक एक करके हर जगह नंबर भरता गया, तो मैं यहां पे आ चुका हूं। अब अगला नंबर मुझे यहां पे भरना पड़ेगा, क्या यहां पे कोई नंबर आ सकता है? नहीं, तो मुझे पता चल चुका है कि अब मुझे यहां पे आके रुक जाना है। क्लियर? हाँ जी भैया, क्लियर। तो अब क्या मैं अपना आंसर बता सकता हूं, मेरा आंसर क्या होगा? एक आंसर ये हो गया, हाँ जी भैया, क्या हो गया, वन टू थ्री। एक आंसर क्या मैं यहां पे भर सकता हूं? नहीं, यहां यही मेरी स्टॉपेज कंडीशन हो जाएगी। तो मेरा एक आंसर हो गया वन थ्री टू। क्या मैं यहां पे भर सकता हूं कि अगली फीलिंग यहीं पे होगी? नहीं, तो मेरा आंसर हो गया टू वन थ्री। क्लियर? हाँ जी भैया। क्या मैं यहां पे भर सकता हूं? नहीं, क्यों यहां पे मैं रुक जाऊंगा। मेरा आंसर हो गया टू थ्री वन। क्या मैं यहां पे भर सकता हूं? नहीं, मेरा आंसर हो गया थ्री वन टू, जो ये वाला है। क्या मैं यहां पे भर सकता हूं? नहीं, तो मेरा आंसर हो गया थ्री टू और वन। तो ये छह के छह मैंने सब कुछ जनरेट करके देख लिए, किस तरीके से किया आपको समझ आ चुका है। अब इसका कोड पार्ट कैसा दिखेगा, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम इसके चलते कोड पार्ट में। अब इसमें मुझे क्या क्या चाहिए होगा वो समझने की कोशिश करते हैं। यहां पे सबसे पहले तो मुझे एक ये एरे चाहिए होगा, चाहिए होगा नहीं चाहिए होगा? हाँ जी भैया। तो इसका नाम ले लेते हैं टेम्प, ठीक, हाँ जी भैया। और इसका साइज कितना होगा? इसके बराबर होगा। क्लियर? हाँ जी भैया, क्लियर। इसके बराबर भी नहीं लूंगा तो इसको मैं क्या ले लेता हूं, Vector ले लेता हूं, पुश बैक कराता रहूंगा एक एक करके। क्लियर? हाँ जी भैया। अब रुकने की कंडीशन कब है? रुकने की कंडीशन कब है? जब ये सारे फिल हो जाएंगे, जब ये सारे फिल हो जाएंगे तो मैं कंडीशन बना सकता हूं। अगर मैं उसको Vector लेता हूं, जैसे इसका साइज इसके बराबर हो जाए तो मुझे रुक जाना है। हाँ जी भैया, कर सकता हूं ना? हाँ जी। अब ये तो हमने समझ लिया कि स्टॉपेज कंडीशन मेरी क्या होगी, जैसे मेरा ये एरे फिल हो जाएगा मुझे रुक जाना है, तो जो इसके अंदर वैल्यू होगी वही मेरा आंसर होगा। ठीक, हाँ जी भैया। मैं चाहता हूं कि ये वैल्यू मैं यहां पे ना प्रिंट कराऊं, इनको मैं प्रिंट कराऊंगा या फिर इनको एक स्टोर कराऊंगा एक टू डी Vector के अंदर। किसके अंदर? टू डी Vector के अंदर, ठीक है। इन सबको यहां पे प्रिंट करा के मेन फंक्शन में प्रिंट कराऊंगा, ठीक है। तो इन सबको मैं स्टोर करा लूंगा, बाहर प्रिंट करा दूंगा, ठीक। हाँ जी भैया, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो एक मुझे टू डी Vector चाहिए होगा जिसका नाम होगा क्या, का नाम ले लेते हैं आंसर, ठीक। हाँ जी भैया, टू डी Vector चाहिए होगा क्योंकि एक ये वन डी Vector है, ये भी वन डी Vector है, तो इन सारी वन डी Vector को ये टू डी Vector स्टोर करा के रख सकता है। और क्या क्या चाहिए होगा, एक ये एरे चाहिए होगा, मान लो इसका नाम ए आर आर है। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर है। अब और भी किसी चीज की रिक्वायरमेंट है? हाँ जी भैया, एक चीज की और रिक्वायरमेंट है, वो क्या है? अगर मैं आपको यहां पे ध्यान देने के लिए बोलूं तो यहां पे मैं चेक कर रहा हूं ना कि किस किस को मैं देख चुका हूं, इसको देख चुका हूं, इसको देख चुका हूं, तो मुझे कुछ तो पता होनी चाहिए कि भैया ये मैं देख चुका हूं, ये भी देख चुका हूं। जैसे इसकी बात करूं, जब मैं यहाँ पे वैल्यू फिल कर रहा था तो मैं बोल रहा था ना यहाँ पे वन नहीं आ सकता क्योंकि ये ऑलरेडी आ चुका है, टू आ सकता है, टू नहीं आया आज तक, तो मैं यहाँ पे टू लिख दे रहा था। थ्री आ चुका है तो थ्री नहीं लिख सकता, है ना। तो मुझे कुछ चाहिए होगा जो मुझे बताए कि इसको मैं ले चुका हूं और इसको नहीं ले चुका हूं, ठीक है। तो मैं एक इसके ही साइज का एक Vector बना लूंगा, ठीक है, और वो होगा बुलियन टाइप का, जिसका नाम होगा विजिटेड, जिसका नाम होगा विजिटेड, कि ये वाला विजिट हो चुका है या नहीं हो चुका है। अगर मैं इसकी बात करूं इसके लिए, तो इसके लिए इसकी वैल्यू होगी कि ये विजिट हो चुका है, ये विजिट नहीं हुआ है और ये विजिट हो गया। क्लियर है? इसका ट्रैक रखना पड़ेगा ना मुझे। हाँ जी भैया, तो एक विजिटेड की मेरे पास रिक्वायरमेंट होगी। अगर मैं बात करूं इसकी, तो इसके लिए विजिटेड ऐसा दिखेगा कि वन विजिट हो चुका है, ये वाला भी विजिट हो चुका है, ये विजिट नहीं हुआ तो ये जीरो। तो मैं डायरेक्ट यहां से पता कर सकता हूं, कहां से, यहां से, कि जब मुझे यहां पे वैल्यू फिल करनी हो यहां पे, तो मैं यहां इसके ऊपर करूंगा ये ट्रेड, ठीक है। मैं देखो अच्छा यहाँ पे वन लिखा है, नहीं, फिर यहाँ पे क्या, यहाँ पे भी वन लिखा हुआ है, नहीं, उसने देखा यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है, तो मतलब ये विजिट नहीं हुआ है, तो डायरेक्ट इस वैल्यू को पिक करके लिख सकता है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है, ठीक। हाँ जी भैया, इस तरीके से मुझे इन सब की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। क्लियर? हाँ जी भैया। तो भैया ये भी मेरा, ये मेरा टू डी Vector हो गया, टाइम को भी मैं Vector ही ले लेता हूं, ये विजिटर भी Vector होगा, लेकिन ये होगा बुलियन टाइप का, है ना, क्योंकि यहाँ पे मुझे वन जीरो ही बनना है। क्लियर? हाँ जी भैया। आ जाते हैं हम अपने कोड में। कोड कैसा दिखेगा उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। कोड होगा आसान, तो एक फंक्शन ले लेता हूं परम्यूट नाम का, परम्यूट, ठीक। हाँ जी, ये परम्यूटेशन निकाल रहा है। यहां पे मुझे क्या क्या भेजना पड़ेगा बताइए। एक मेरा इंटीजर एरे होगा, हाँ जी भैया, और किस किस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी बताइए, और किस किस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी मुझे पता है। एक मुझे चाहिए होगा टू डी Vector, तो एक टू डी Vector भेज दिया कि Vector Vector इंट, है ना, हाँ जी भैया। इसको कैसे भेजना पड़ेगा, as a reference answer, clear है? हाँ जी भैया, क्योंकि इसका इसमें मुझे क्या करना है, उन वैल्यू को स्टोर कराना है ताकि वो मेन फंक्शन में भी दिखे। और किस किस को भेजना पड़ेगा बताइए इसके बाद, और किस किस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। पूरी Vector को भेज चुका हूं, अब ये टेम्प वाला, ठीक है, इसको मैं भेज देता हूं Vector इंटीजर टेम्प, ठीक, हाँ जी भैया। और किस किस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी भैया, जो बुलियन वाला है, ये वाला, ये विजिटेड वाला, इसकी भी मुझे क्या पड़ेगी, रिक्वायरमेंट पड़ेगी। Vector इंटीजर, सॉरी ये होगा बुलियन टाइप का, है ना, हाँ जी भैया, विजिटेड, सिंपली इस वैल्यू को स्टोर कराएगा। तो इन सब की मुझे चाहिए होंगी, ठीक। तो भाई मैंने देख लिया, मैंने एक टेम्प क्रिएट किया है, ठीक, टेम्प सिंपल रहेगा, विजिटेड साइज मुझे डिफाइन करना पड़ेगा और ये भी खाली रहेगा इनिशियली, ठीक, हाँ जी। अब मैं आ जाता हूं इसके अंदर। अब यहां पे मैं क्या कर रहा था, सबसे पहले सबसे पहले मैं क्या कर रहा था, मैं देख रहा था ये ये प्रेजेंट है या नहीं है, ये विजिट हो चुका है नहीं हो चुका है, ये विजिट हो चुका है नहीं हो चुका है, ये विजिट हो चुका है या नहीं हो चुका है, यही कर रहा था। हाँ जी भैया, मैंने देखा इसके लिए कैसा होगा, विजिटेड वाला जीरो जीरो होगा, हाँ, तो वो उसमें दिखेगा कि ये विजिटेड है, वो कहेगा नहीं ये विजिटेड नहीं है, तो यहाँ पे वन आ सकता है। फिर वो इसके लिए देखेगा क्या सेकंड वाला विजिटेड है, वो कहेगा नहीं, तो मैं सेकंड के लिए भी भेज सकता हूं। देखा कि ये विजिटेड है, वो कहेगा नहीं। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो वही मैं यहाँ पे कर रहा हूं, ठीक। तो भैया मुझे एक एक करके सारी वैल्यू को लेना है, तो मुझे यहाँ पे फॉर लूप चलाना पड़ेगा। Integer i equal to zero से आई लेस देन कहां तक, जो मेरे एरे का साइज होगा या फिर विजिटेड का साइज होगा, दोनों का साइज सेम ही होने वाला है, आई प्लस प्लस। ये क्लियर? हाँ जी भैया। सबसे पहले क्या चेक करना है, जो जो विजिट नहीं हुआ है, है ना, तो विजिटेड ऑफ आई अगर जीरो है इक्वल टू इक्वल टू किसके बराबर है, जीरो के बराबर, यही होगा। हाँ जी भैया, मैं यही तो चेक कर रहा हूं कि यह विजिटेड है, उसने कहा नहीं है विजिटेड, ये विजिटेड नहीं है, तो मैं क्या बोलूंगा, ये इसके लिए फंक्शन कॉल लगा दो, एक फंक्शन कॉल लगा दो, तो उसमें मुझे क्या करना है, पहले वन को उसके अंदर डालना है, ठीक है, और उसके लिए विजिटेड को भी वन बनाना है, तो फंक्शन कॉल लगा दूंगा, सिंपल सा, ठीक। हाँ जी, तो ये वाला आपको बहुत ध्यान से देखना है। देखो यहां पे मैं क्या करने वाला हूं, सबसे पहले मार्क कर दूंगा कि भैया ये विजिट हो चुका है, visited of i equal to one, ठीक है। हाँ जी भैया, अब जो वैल्यू है उसको किसके अंदर पुश करना है, टेम्प के अंदर, टेम्प डॉट पुश बैक।
क्या करना है, कौन सी वैल्यू डालनी है, एरे आई के अंदर जो वैल्यू प्रेजेंट है। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है। ये क्लियर है? हाँ जी भैया। भैया मैंने देखा ये विजिटेड नहीं है, तो भैया सबसे पहले क्या बनाया, इसको वन बनाया, ठीक है, और इसको इसके अंदर डाल दिया, ठीक है, और ये कॉल इसके लिए भेज दिया। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। इस तरीके से क्लियर है या नहीं है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब इसके बाद क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप, मैंने फंक्शन कॉल लगाया तो मतलब फिर से परम्यूट वाले को ही कॉल कर दो, ठीक। हाँ जी भैया, उसके अंदर किस किस को भेजना पड़ेगा भैया, एआरआर को भेजना पड़ेगा। हाँ जी भैया, और किस किस को भेजना पड़ेगा, मेरे आंसर वाले को भेजना पड़ेगा। हाँ जी भैया, और किस किस को भेजना पड़ेगा भैया, ये टेम्प वाले को भेजना पड़ेगा। अब हम ये समझ सकते हैं कि टेम्प को मैं एज अ रेफरेंस भी भेज सकता हूं, विजिटर को भी एज अ रेफरेंस भेज सकता हूं, मेरा क्या होगा, स्पेस बचेगा। क्लियर है? हाँ जी भैया, परम्यूट वाले को कॉल कर लिया, ठीक। तो यहां पे अभी ये कुछ ऐसा दिख रहा होगा कि ये जो विजिटर होगा इसने उसे वन मार्क कर दिया और इसके अंदर भी क्या डाल दिया, वन को डाल दिया, ठीक। हाँ जी भैया, इसने फंक्शन कॉल लगा दी इसके लिए। उसके बाद मान लो यहां से जो भी काम हुआ होगा खत्म हो गया होगा। उसके बाद वो किस पर आया होगा, सेकंड वाला, क्या ये विजिटेड है, उसने देखा क्या ये विजिटेड है, उसने उससे पूछा, उसने कहा नहीं ये विजिटेड नहीं है। तो उसने क्या बोला, जब नहीं है तो क्या करता है, पहले इसको वन बनाता है और इसके अंदर किसको डाल देगा, टू को डाल देगा। और अगर वो इस वन टू को इसको पास कर देता है, ठीक है, तो ये कुछ ये दिखेगा, क्योंकि वहां पे वन ऑलरेडी प्रेजेंट है और टू भी प्रेजेंट है। क्लियर है ये? हाँ जी। तो मुझे पहले क्या करना पड़ेगा, इस वन को बाहर निकालना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा कॉल लगाने से पहले, ठीक है। और विजिटेड को भी उसके जीरो बनाना पड़ेगा। तो मैं वही करने वाला हूं कि भैया visited of I equal to क्या बना दूं, जीरो, और टाइम के अंदर से वैल्यू को कर दो पॉप बैक। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है। ये क्लियर है? हाँ जी भैया, क्योंकि मैंने यहां पे क्या किया, ये फंक्शन क्या करेगा, ये फंक्शन क्या करेगा, ध्यान से समझिए इस लाइन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मान लो विजिटेड ये था, ये इसके लिए विजिटेड था, ठीक है, ये विजिटेड है इसके लिए, ठीक है। यहां पे उसने वन मार्क कर दिया था, बाकी जीरो जीरो थे, ठीक है। वो यहां अपना काम कंप्लीट करके आ चुका है, ठीक है। उसने इसको पास किया होगा, ये पास किया होगा, क्योंकि इसके लिए वैल्यू क्या थी, टेम्प थी, तो टेम्प इसने इसको पास किया, ये विजिटेड वाला भी इसको पास किया, ऐसे ऐसे, ठीक। मान लो यहां काम खत्म हो गया, ठीक है। उसके बाद ये जब वापस आया होगा, कैसे जैसे तैसे वापस आया होगा, अब उसके बाद उसका टास्क क्या रहता है, उसने इसके लिए देख लिया, अब वो इस पे चेक करेगा सेकंड वाले पे, उसने देखा ये विजिटेड नहीं है। जब विजिटेड नहीं है तो क्या करता हूं, पता कैसे चलता है, यहां पे जीरो रहती है, तो वो क्या कहता है, पहले इसको वन बना दो और यहां पे क्या डाल दो, टाइम के अंदर पुश कर दो टू को। क्लियर है? हाँ जी भैया। और वो इसी को अगर इसको पास कर देगा तो भैया ये ऐसा दिखेगा ना, वन टू, हाँ जी भैया, दिखना क्या ये था, टू दिखना चाहिए था। तो उससे कैसे बचूंगा भैया, नेक्स्ट फंक्शन कॉल करने से पहले पहले इससे वन को भी हटाओ और यहां से उस जीरो को मार्क करो, ठीक, जीरो को मार्क करो और इसको यहां से हटाओ, इसको यहां से हटाओ। तो मान लो इसको हटाया, उसके बाद मैंने टू को यहां डाला और वन को यहां डाला और ये मैंने इसको पास किया, तो ये इसको ऐसे करके पास हुआ होगा कि जीरो वन क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो ये दिखाएगा कि भैया ये वाला ऑलरेडी प्रेजेंट है, कौन सा वाला? ये वाला फर्स्ट इंडेक्स वाला। आई होप आपको क्लियर होगा। हाँ जी भैया क्लियर है। तो इस तरीके से ये चीजें चल रही हैं। अब इसकी बेस कंडीशन क्या होगी? बेस कंडीशन, बेस कंडीशन बिल्कुल सिंपल है कि इफ क्या जैसे ही मेरा एरे का size equal to equal to temp के साइज के बराबर हो जाए, क्लियर? हाँ जी भैया, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे क्या करना पड़ेगा भैया, आंसर के अंदर उसको स्टोर करा दो जो भी टाइम के अंदर वैल्यू है। आंसर डॉट पुशबैक किसको, मेरे टाइम को, और यहां से हो जाइए आप रिटर्न। ये चमका नहीं चमका? हाँ जी भैया ये चमक गया। ये वाली लाइन, हाँ जी भैया ये चमक चुकी है। तो भैया यही मैंने यहां पे किया, जब इसका साइज इसके बराबर बन जाता है, मैंने कहा था ना इसको Vector लेना, हाँ जी भैया, तो जैसे इसका साइज इसके बराबर बन गया तो मैं रुक जाता हूं और जो वैल्यू इसके अंदर प्रेजेंट है उसको आंसर के अंदर स्टोर करा दो और यहीं से रिटर्न हो जाओ। वही मैंने कोड में किया, बाकी कोई चेंजेस नहीं है, यही आपका कोड होने वाला है। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब मैं इसको ना थोड़ा ऑप्टिमाइज भी कर सकता हूं। कैसे कर सकता हूं? मैं इस टेम्प वाले को एज अ रेफरेंस भी भेज सकता हूं, इस बुलियन वाले को भी एज अ रेफरेंस भेज सकता हूं। इससे क्या फायदा होगा, सबके लिए वो सेम होगा, विजिटेड भी सबके लिए सेम होगा और ये रेफरेंस वाला भी, सॉरी ये टेम्प वाला भी सबके लिए सेम होगा। क्यों होगा? क्योंकि मुझे पता है मैं वैल्यू को डाल भी रहा हूं, जैसे ही वो फंक्शन खत्म हो रहा है उसको पहले जैसे ही बना दे रहा हूं। हम प्रीवियस लेक्चर में इसको कवर कर चुके हैं। मैंने कहा जो ये विजिटेड होगा ये सबके लिए ग्लोबली सेम होगा, ठीक है, जो ये टेम्प होगा ये सबके लिए सेम ही होगा, ठीक। अगर मैं अपना कोड में कोड भी देखूं, ठीक है, मैंने इसको वन बनाया, पुश बैक कराया, फंक्शन ने अपना काम जैसे ही कंप्लीट किया तो मैंने उसको उसकी ओरिजिनल पोजीशन में लाके दे दिया, जैसे वो पहले था वैसे वो अब भी है, ठीक। तो उसको मैं एज अ रेफरेंस भी भेज सकता हूं ऐसे करके। इससे क्या बचेगा, मेरा स्पेस बचेगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। आई होप आपको पूरा कोड क्लियर होगा। हाँ जी भैया क्लियर है, ये पॉइंट क्लियर जो अभी बताया मैंने, हाँ जी भैया क्लियर हो चुका है। अब हम अपनी कोड की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को जज करते हैं कि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होने वाली है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा कि भैया इन नोड को काउंट करना पड़ेगा कि टोटल कितने नोड मेरे पास हैं और हर एक नोड में कितना काम हो रहा है, ठीक। हाँ जी भैया, तो टोटल नोड मैं कैसे कैलकुलेट कर सकता हूं और हर नोड के अंदर कितना काम हो रहा है। देखो हर नोड के अंदर कितना काम हो रहा होगा आप खुद सोचिए।
ये मेरा परम्यूटेशन फंक्शन है, ठीक है। ये क्या कर रहा है, ये जो एरे है इसको पूरा ट्रैवर्स कर रहा है, ठीक है। एक नोड के अंदर ये तो काम हो रहा है, हाँ जी भैया, आई इक्वल टू जीरो से एरे के साइज तक। तो मैं बोल सकता हूं कि हर नोड के अंदर एन एन काम हो रहा है, एन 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 हर नोड के अंदर, हाँ जी भैया, क्योंकि एक एक करके सबको देख रहा था, है ना, कौन कौन सा विजिट नहीं हुआ है, ठीक, हाँ जी भैया, यही होगा, हाँ जी भैया। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कॉम्प्लेक्सिटी में बोल सकता हूँ एन इंटू टोटल नोड्स, हाँ जी भैया। अब टोटल नोड कितने होंगे वो कैसे कैलकुलेट होंगे, यहां पे तो दिखने में बहुत खतरनाक लग रहा है। अगर मैं आपको बोलूं इनिशियली तो वन होगा, हाँ जी भैया, उसके बाद कितना था, मेरे पास तीन नंबर थे तो उनके लिए तीन बन गया, हाँ जी भैया, ठीक, हाँ जी भैया। उसके बाद कितने नोड बनेंगे आपके ये, उसके बाद कितने बनेंगे, मुझे पता तीन नोड है, हाँ जी भैया, तो भैया थ्री टू जा, हर के लिए दो दो बने, तो ये छह हो गया, हाँ जी भैया। और लास्ट वाले में वो सेम ही रहा, हाँ जी भैया। तो अगर मैं इनको ऐड करूं तो ये मेरे टोटल नंबर ऑफ नोड्स होने चाहिए, हाँ जी भैया। तो इनको ऐड करके क्या आंसर मिलेगा और ये क्या पैटर्न बना रहा है वो भी मुझे समझना पड़ेगा, हाँ जी भैया। तो अगर मैं आपको यहाँ पे पैटर्न एनालाइज करने के लिए बोलूं, ठीक है, पैटर्न एनालाइज करने के लिए बोलूं, तो मैंने देखा यहाँ पे तीन स्पेस खाली थी तो इसलिए तीन आए, ठीक। अगर जब मैं यहाँ पे आ गया, मुझे पता है एक स्पेस भर चुकी है, दो स्पेस खाली है, तो हर किसी के लिए दो दो बने, हर किसी के लिए दो दो बने, हर किसी के लिए दो दो बने, ठीक है। उसके बाद एक स्पेस खाली थी, हाँ जी भैया, तो हर किसी के लिए एक एक बना, एक एक बना, ठीक। इस एग्जाम्पल को समझते हैं चार के हिसाब से कि वन टू थ्री फोर, अगर चार नंबर होते मेरे पास मान लो, ठीक है, उस केस में क्या होता, उस केस में क्या होता कि भैया मेरा एरे होता टेम्प वाला, यहाँ पे वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है और फोर भी आ सकता है। तो यहाँ पे वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है। क्लियर है? हाँ जी भैया। मान लो यहाँ पे वन आ गया, मेरे पास तीन स्पेस खाली है, तीन स्पेस से कौन कौन से आ सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या क्या आ सकता है, टू थ्री और फोर में से कोई भी आ सकता है। तो इसके कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। इसके भी कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। इसके भी कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। इसके भी कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो मुझे पता है इस लेवल में चार नोड होने वाले हैं, ठीक है। इस लेवल में कितने होंगे, हर किसी के तीन तीन बने तो बारह। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब यहां पे मैं आ जाता हूं, ठीक है, यहां पे दो वैल्यू फिल हो चुकी हैं, अब दो पोजीशन बची हैं। यहां पे क्या क्या हो सकता है बताइए, यहाँ पे कौन कौन सी वैल्यू आ सकती है, कोई भी दो वैल्यू आ सकती है। हाँ जी भैया, तो दो दो इनके लिए भी बना, तो ट्वेल्व टू जा कितना हो जाएगा इस लेवल पे, चौबीस नोड होंगे। बारह नोड है, हर किसी के लिए दो दो बनने वाले हैं, हर किसी के लिए दो दो बनने वाले हैं, तो कितने होंगे, चौबीस होंगे। अब मैं यहां पे पहुंच गया, अब सिर्फ ये स्पेस खाली है, ठीक है, यहां पे एक ही वैल्यू आने वाली है, तो हर किसी के लिए एक एक बनना था, हर किसी के लिए एक एक बनना था, ठीक है। तो यहां पे भी चौबीस, अगर मैं इनका क्या कर दूं, सम कर दूं, तो मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा। हाँ जी भैया। तो क्या मैं पैटर्न एनालाइज कर पा रहा हूं, यहाँ पे क्या हो रहा है, मेरे पास चार नंबर थे तो फोर, फिर ये आ रहा था फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये आ रहा था four into three into two, और ये आ रहा था four into three into two into one. आ रहा नहीं आ रहा है? हाँ जी भैया, यही आ रहा था ना, यही तो आ रहा था। हाँ जी भैया।
इसी फॉर्मेट में आ रहा है। अगर मैं पिछले वाले एग्जांपल की बात करूं, यहाँ पे थ्री, थ्री टू जा सिक्स और थ्री इंटू टू इंटू वन। हाँ जी भैया, तो मैं इसको बोल सकता हूं ये थ्री फैक्टोरियल रहा होगा, इसको भी अगर थ्री फैक्टोरियल बोल दूं और उसके बाद कम कम एक एक करते वो हो रहे थे, यही हो रहा था। हाँ जी भैया, अगर मैं यहाँ पे की बात करूं, इसको मैं फोर का फैक्टोरियल बोल सकता हूं, इसको फोर का फैक्टोरियल बोल सकता हूं, इसको भी बोल सकता हूं, ये ट्वेल्व है तो फोर फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय टू, ठीक। इसको क्या बोल सकता हूं, ये फोर था, ये फोर फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय सिक्स, ऐसे करके लेके जा सकता हूं। हाँ जी, अगर आप इनको एडअप करेंगे, इन सारे नोड को एडअप करेंगे तो ये एन फैक्टोरियल ही आएगा आपका अप्रॉक्स, ठीक। हाँ जी भैया, तो अगर मैं इन दोनों को मान लेता हूं, अब ये अज्यूम कर लेता हूं कि उसके ऊपर भी एन फैक्टोरियल रहे होंगे कि ऐसे ऐसे करके, क्योंकि हम अप्रोक्सीमेशन में चलते हैं, ठीक है, तो वो एन फैक्टोरियल आपका आने वाला है। क्लियर है? हाँ जी भैया, तो भैया टोटल नोड होंगे मेरे एन फैक्टोरियल नोड, तो एन इंटू एन फैक्टोरियल आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी हो जाएगी। क्लियर है? हाँ जी भैया, ये क्लियर है। हाँ जी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? स्पेस कौन कौन ले रहा है आपका, बताइए कौन कौन ले रहा है? एक तो रिकर्सन लेगा ऐसे करके, हाँ जी भैया, इसकी सबसे बड़ी लेंथ होगी, हाँ जी भैया, जो इसकी सबसे बड़ी हाइट होने वाली है, हाँ जी, तो वो तो जो मेरा स्टैक यूज होगा एन साइज का, हाँ जी भैया। और कौन कौन लेगा आपका स्पेस, बताइए? ये तो मेरा क्या है, पॉइंटर है, कांस्टेंट ही है, है ना। ये क्या है, मान लो इस आंसर वाले को मैं इग्नोर मार देता हूं। क्यों मार देता हूं? क्योंकि ये आंसर मुझे आउटपुट में लेके जाना है, तो इस वाले स्पेस को हम इग्नोर मार लेते हैं। मान लो ये मुझे जो क्वेश्चन दिया गया उसमें उसने मुझसे ये मांगा है, ठीक, हाँ जी। अब एक स्पेस ये लेगा, एक स्पेस ये लेगा, इसका साइज भी एन होता है, इसका साइज भी एन ही होगा, है ना। तो n plus n two n, space कितना हो जाएगा, ऑर्डर ऑफ एन। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी निकल गई, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी निकल गई बड़ी आसानी से। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्लियर है। तो अगर यहां तक चमक गया तो लिख दो भैया बाप लेवल कॉन्सेप्ट। आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी समझ आनी चाहिए। क्यों मैंने बोला हर कोई एन एन, क्यों मैंने उसको सीधा एन फैक्टोरियल लिख दिया? देखो जब भी आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर खेलोगे आपको अप्रोक्सीमेशन लेना है, ठीक है। मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पे जाओगे बहुत टाइम लग जाएगा आंसर निकालने में, ठीक। मोटा मोटा आंसर लेना आपको, क्या आंसर लेना है, मोटा मोटा, ठीक। हाँ जी भैया, तो चलो चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। चलिए हम अपने परम्यूटेशन को निकालने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले एक Vector ले लेते हैं, vector vector integer integer answer. एक ले लेते हैं हम Vector इंटीजर टेम्प, जो अभी हमने देखा था, ठीक। हाँ जी भैया, आंसर के अंदर फाइनल आंसर स्टोर होगा। एक मैंने टेम्प ले लिया और एक मैं विजिटेड ले लेता हूं, Vector बुलियन विजिटेड। और इसका साइज क्या होगा बताइए? जो मेरे एरे के अंदर का जो भी एलिमेंट है, जितने भी एलिमेंट है उतने साइज का मेरा विजिटेड होगा। तो थ्री कॉमा जीरो, इनिशियली सब जीरो होंगे। क्लियर? हाँ जी भैया, यहां से मैं अपने फंक्शन को कॉल कर दूंगा परम्यूट को, जो मेरे लिए सब कुछ लेके दे देगा। तो उसमें मुझे पास करना पड़ेगा ए आर को, मेरे आंसर को, मेरे जो टेम्प है, और मैंने क्या लिया था लास्ट जो मेरा विजिटेड है।
ये चार चीजें मैंने पास करी थी। उसके बाद मान लो इसके अंदर वैल्यू स्टोर हो चुकी है इस आंसर के अंदर, इसकी वैल्यू को मुझे प्रिंट कराना है। मुझे पता टू डी एरे है, वैल्यू कैसे प्रिंट करानी है वो मैं करा सकता हूँ कि integer I equal to zero से I less than answer dot size करके मुझे रोज मिल जाएंगी, कितनी रोज हैं, आई प्लस प्लस, हाँ जी भैया। उसके बाद भैया उसके अंदर कितने कॉलम रखे गए हैं, तो for integer J equal to zero से J less than answer I dot size J plus plus, simple सा, हाँ जी। और सी आउट कर दूंगा किसको, आंसर आई जे को, और यहाँ पे स्पेसिंग हम दे देंगे। जैसे ये खत्म हुआ, जैसे मैं नेक्स्ट रो पे जाऊंगा सी आउट एंडल कर दूंगा। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब हम परम्यूट वाले के अंदर आ जाते हैं। तो परम्यूट वाला वैसे दिखेगा, वाइट परम्यूट, सबसे पहले एक इंटीजर एरे, हाँ जी भैया, और उसके अलावा ये जो मैंने आंसर पास किया है इसको कॉपी करके यहीं पेस्ट कर लेता हूँ, ये लो हो गया। उसके अलावा मेरे पास मैंने ये टेम्प भी भेजा था, इस टेम्प को भी पास कराते हैं, Vector इंट टेम्प, इसको भी एज अ रेफरेंस वेरिएबल ही मैंने भेज दिया। और क्या चाहिए होगा, Vector इंटीजर विजिटेड, ये लीजिए विजिटेड वाले को भी भेज दिया। अब हम परम्यूट वाले को सॉल्व कर देंगे। कैसे सॉल्व होगा वो हम देखते हैं। सबसे पहले अब हम यहाँ पे आ जाते हैं, मुझे जितने भी एरे के अंदर एलिमेंट रखे हैं उनके ऊपर इटरेट करना है, तो कैसे कर पाऊंगा, for integer I equal to zero से आई लेस देन, ओके, यहाँ पे ये क्या है, एरे है, यहाँ पे मैंने पास ही किया है कि उसके अंदर कितने एलिमेंट होने वाले हैं, तो वो पता चल जाएगा मुझे यहाँ से विजिटेड डॉट साइज से, इससे पता चल जाएगा। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। और आई प्लस प्लस, सिंपल सा, आई होप आपको क्लियर होगा। हाँ जी भैया, मैंने क्वेश्चन में ये गलती से क्या लिख दिया था, ए आर आर डॉट साइज, लेकिन ए आर आर क्या है मेरा, वो तो मेरा क्या है, पॉइंटर है, उसका साइज थोड़ी ना निकलेगा, ठीक। हाँ जी, तो वो मिस्टेक आप देख लेना। इसलिए मैं विजिटेड डॉट साइज लिख सकता हूँ क्योंकि मुझे पता है विजिट का साइज भी किस, किसके बराबर है, जितना एरे का साइज है। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। अब जब मैं अंदर आ गया, सबसे पहले मुझे क्या देखना है कि भैया जिस एलिमेंट को विजिट कर रहे हैं क्या वो ऑलरेडी विजिटेड तो नहीं है। If visited of I equal to equal to zero है तो मतलब मैं इसके ऊपर कर सकता हूँ जो भी काम मुझे करना है। तो सबसे पहले मैंने बोला इसको मैं विजिट कर चुका हूँ, visited of I equal to one. उसके बाद क्या करना है, टाइम के अंदर डॉट पुश बैक, क्या पुश बैक कर देना है, एरे ऑफ आई को, बस। और उसके बाद परम्यूट फंक्शन को कॉल कर दो, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। परम्यूट आंसर और क्या क्या वैल्यू भेजते हैं हम, टेम्प और विजिटेड, टेम्प कॉमा विजिटेड, ये मैंने भेज दिया। जब वो वहां से वापस आएगा तो भैया मुझे क्या करना है, visited of I equal to क्या कर दूंगा, जीरो, और टेम्प डॉट पॉप बैक।
बस इतना काम करना था। आई होप आपको ये क्लियर होगा। हाँ जी भैया, तो इसको रन कर लेते हैं। रन किया, ओके, इसने कुछ आउटपुट नहीं दिया है मुझे। हम्म, गड़बड़ कहाँ पे? अच्छा, मैंने बेस कंडीशन लिखना भूल गया। बेस कंडीशन क्या होगी? <laughs> बेस कंडीशन लिखने भूल गए हम। हाँ जी, तो बेस कंडीशन क्या होगा इसका? तो बेस कंडीशन भी देख लेते हैं कि इफ मेरा किसका, यहाँ पे फिर से मैंने ए आर डॉट साइज लिख दिया था अपने ओरिजिनल क्वेश्चन में, यहाँ पे मैं लिख दूंगा विजिटेड डॉट साइज। इसको हमें इंप्रूव करना पड़ेगा। जब वो इक्वल टू इक्वल टू किसके बराबर हो जाए, जो मेरा टेम्प डॉट साइज के बराबर हो जाए, तो भैया वहां पे क्या करना पड़ेगा मुझे, आंसर के अंदर पुश बैक कर दो, किसको, मेरे टाइम को, और रिटर्न कर दूंगा यहां से। आई होप अब क्लियर हो गए। हाँ जी भैया, ये विजिटेड डॉट साइज पता है क्योंकि मुझे एरे का साइज चाहिए था, एरे का साइज मैंने यहाँ पे पास नहीं किया है, ठीक है। वो क्वेश्चन में मैंने गलती से लिख दिया था यहाँ पे ए आर डॉट साइज, जबकि ए आर क्या है, पॉइंटर है, ठीक। हाँ, आप उसको करेक्ट कर लेना। तो अपने कोड को रन करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आता है। तो भैया हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, one two three, one three two, two one three, two three one, three one two और थ्री टू वन। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्लियर है। तो इस तरीके से अपनी इस प्रॉब्लम को मैंने रिजॉल्व कर दिया है। आई होप आपको ये कोड समझ आया होगा। अगर मैं इसके अंदर फोर को भी इंट्रोड्यूस कर देता हूँ तभी कैसे दिखेगा, वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे फोर कॉमा जीरो इसे करना पड़ेगा, तो इसको मुझे सब कुछ आउटपुट में लाके देना पड़ेगा। तो भाई मैं देख पा रहा हूँ वन टू थ्री फोर, इसके सारे परम्यूटेशन इसने क्रिएट कर दिए, जो कि होंगे कितने, ट्वेंटी फोर। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब हम चलते हैं इसमें ऑनलाइन कंपाइलर में हम इसको एग्जीक्यूट करवाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ ये कैसे चलेगा वो हम देखते हैं। तो भाई एक काम करते हैं, जो ये परम्यूट वाला मैंने लिखा है इसी को कॉपी कर लेते हैं पहले। सबसे पहला काम तो इसी को कॉपी कर लो, ठीक। हाँ जी, ये मैंने कॉपी कर लिया है और इसको पेस्ट कर दिया है। इसमें भी सेम रिक्वायरमेंट ही मुझसे मांग रहा है सिंपली। तो इसको ऊपर लेके चला गया, ओके, ऐसा नहीं करना था, ये ये सही है, ओके। अब यहाँ पे मुझे क्या क्या चाहिए होगा वो मैं देख लेता हूँ। यहाँ पे Vector की फॉर्म में दे रखा है नम्स, तो उसी टाइप पे मुझे इसको पास करना पड़ेगा। तो भाई इसको कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मुझे वही चीज़ें क्रिएट करनी पड़ेंगी जो मैंने ऊपर करी थी, ठीक। तो यहाँ पे उनको क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं क्रिएट करने की कोशिश करूँ तो इसको यहीं से कॉपी कर लेते हैं, इनकी रिक्वायरमेंट मुझे पड़ेगी फिर से यही सेम चीज़ों की। हाँ जी भैया, तो इसको मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक, हाँ जी, और रिटर्न कर दिया क्या, जो मेरा आंसर आ रहा था, ये लो रिटर्न आंसर। ऑनलाइन भी वही मांग रहा है जो अभी तक मैंने किया था, ठीक, हाँ जी भैया। अब यहाँ पे क्या आएगा, नम्स डॉट साइज, जो नम्स का साइज है, और ए आर की जगह मैं क्या भेज दूंगा, नम्स भेज दूंगा सिंपली इस तरीके से। आई होप आपको ये क्लियर होगा। हाँ जी भैया, ये क्लियर है। तो जब मैंने नम्स भेजा तो यहाँ पे भी Vector इंटीजर नम्स ही आएगा, या फिर मैं इसे Vector इंटीजर ए आर आर ले लेता हूं, ठीक। हाँ जी भैया, इस तरीके से मैंने पास कर दिया। आई होप आपको ये समझ आया होगा। हाँ जी भैया, ये मुझे समझ आ गया। अब ए आर आर, अब कोड के अंदर कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, इसको रन करते हैं, अपने उसमें कोई गलती नहीं आई, होप बिल्कुल हमारे तीनों टेस्ट केसेस पास। इसको सबमिट किया और हमारा सक्सेसफुली एक्सेप्टेड हो गया सॉल्यूशन। इस तरीके से हमने इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की ओर दोबारा वापस। अब इस प्रॉब्लम पे थोड़ा सा एक ट्विस्ट डालते हैं जो आपको शायद इंटरव्यू में पूछा जा सकता है। वहां आपको बोलेगा कि भैया जो आप एक्स्ट्रा मेमोरी ले रहे हो ना, ये टाइम और ये विजिटेड, इसको नहीं लेना है, अब बिना इसके इसको सॉल्व करके दिखाओ। ये इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है। तब क्या करोगे, क्या सोचोगे, कैसे आप बिना इसके सॉल्व कर सकते हो कि बोला भैया टाइम पे भी मत दो और विजिटेड भी मत दो, फिर मैं कैसे सॉल्व करूंगा। अगर आप इस पर गौर करोगे, टाइम क्या स्टोर करा रहा है, मेरे आंसर को स्टोर करा रहा है फाइनली, है ना, कि जब मैं यहां पर आ रहा हूं तो जो वैल्यू इसके अंदर प्रेजेंट थी उसी को मैं किसके अंदर डाल दे रहा था, अपने टू डी एरे के अंदर डाल दे रहा था। अब विजिटेड क्या बता रहा था कि भैया ये ये वैल्यू मैं देख चुका हूं, तो इनके बिना मैं कैसे सॉल्व कर सकता हूं प्रॉब्लम को। तो मैंने कहा पहले ध्यान देते हैं। अगर मैं यहां पे की बात करूं, ठीक है, जब मैं कहता हूं कि भैया पहली पोजीशन में वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है और थ्री भी आ सकता है, ठीक है, तो वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है और थ्री भी आ सकता है, यही रखता हूं। हाँ जी भैया, तो जब मैं एक लेवल नीचे आता हूं तो एक एक एलिमेंट की वैल्यू फिक्स हो जाती है, ठीक है, कि फर्स्ट पोजीशन वाली की वैल्यू फिक्स हो गई, क्लियर। हाँ जी, जब मैं अगले लेवल पे आता हूं यहां से यहां, ठीक है, तब दो एलिमेंट की पोजीशन फिक्स हो जाती है, ठीक। जब मैं थर्ड लेवल पे आता हूं तो भैया मेरे तीन एलिमेंट की पोजीशन फिक्स हो जाती है। मान लो ये और भी लेवल होते तो हर एक लेवल पे उतने एलिमेंट की वैल्यू फिक्स होती जाती है, क्लियर। हाँ जी भैया, सेम विजिटेड के लिए भी रहता है, विजिटेड कि कौन कौन को मैं विजिट कर चुका हूं, तो फर्स्ट लेवल में इनमें से विजिट की किसी एक की वैल्यू एक होगी, अगले लेवल में दो होगी, अगले लेवल में तीन होगी, क्योंकि इन एलिमेंट को विजिट कर चुका हूं, और जो विजिट नहीं होते उन्हीं को मैं आगे पीछे करता रहता हूं, यही करता हूं। हाँ जी भैया, यही करता हूं। अब अगर मैं आपको ध्यान देने के लिए कहूं, अगर इसका भी यूज ना करूं, इसका भी यूज ना करूं, ठीक, जो मैं अपना ये ले रहा हूं, ठीक है, अगर इन दोनों का यूज नहीं करता तो मतलब मुझे जो चेंजेस करने पड़ेंगे इसी के अंदर डायरेक्टली करने पड़ेंगे, ठीक। हाँ जी भैया, मुझे पता है कि भाई अगर इसी के अंदर सारे चेंजेस होंगे तो भाई पहला मैं इस वैल्यू को फिल करूंगा इस पोजीशन पे। इस पोजीशन में क्या क्या एलिमेंट आ सकते हैं, मेरा वन आ सकता है, हाँ जी भैया, तो वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, हाँ जी भैया, और इस पोजीशन में थ्री भी आ सकता है। तीनों में से कोई भी उस पोजीशन पे आ सकता है। हाँ जी भैया, तो जैसे ही मैं उस वहां पे मान लो मैंने वन को ले लिया इस पोजीशन पे।
अब मेरे पास एलिमेंट बचे टू और थ्री, ठीक, हाँ जी भैया, तो मतलब इस वन की पोजीशन फिक्स हो चुकी है। यहां पे मैं बोल सकता हूं कि ये विजिट हो चुका है, क्लियर? हाँ जी भैया, बोल सकता हूं ना, जब मैं एक लेवल नीचे आता हूं तो कहता हूं ना ये इसका ट्रैक हो चुका है। हाँ जी भैया, अगर मैं ये इसकी इधर की बात करूं, मान लो अगर यहां पे टू आता है तो मेरा एरे ऐसे दिखेगा, टू वहां पे जाएगा तो वन टू की पोजीशन में चला जाएगा। हाँ जी भैया, यहां पे भी मैं कह सकता हूं इस टू की पोजीशन फिक्स हो चुकी है। हाँ जी भैया, ठीक, और ये जो वन और थ्री है ये अनविजिटेड है, इनको मैंने अभी तक विजिट नहीं किया है। हाँ जी भैया, यही बोल सकता हूं। हाँ जी भैया, अब सेम कहानी यहाँ पे, थ्री की पोजीशन फिक्स हो गई। हाँ जी भैया, अब कौन बचेगा, टू और वन, ये अभी मैंने विजिट नहीं किए हैं, ये मैंने अभी विजिट नहीं किए हैं, यही तो बोलूंगा। हाँ जी भैया, ये फिक्स हो चुका है। हाँ जी भैया, इस तरीके से। अब मान लो इस लेवल से मैं एक लेवल और नीचे जाता हूं, ठीक, मुझे पता है अगली किसकी पोजीशन फिक्स होगी, इस वाली पोजीशन की, इसी पोजीशन में तो भरता हूं अगला एलिमेंट इसी पोजीशन पे। हाँ जी भैया, तो मैं बोलूंगा ना इसी पोजीशन में भरूंगा। हाँ जी भैया, किसको भरूंगा, किसको भरूंगा, जो विजिट नहीं हुए, तो टू और वन अभी विजिट नहीं हुए थे क्योंकि विजिट वाले इधर हैं, इधर है, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं टू और वन में से यहां पे कोई भी आ सकता है। हाँ जी भैया, तो मान लो मैंने बोल दिया ऐसे कि थ्री, यहां पे पहले मैंने वन को ले लिया, ठीक है, चलो वन को ले लेते हैं, ठीक है, तो यहां पे टू चला जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। और अगर मैं वहां पे टू को ले लेता हूं तो थ्री टू वन, ठीक है। जब मैं अगले लेवल पे जाता हूं तो मेरे दो नोड विजिट हो जाते हैं, दो वैल्यू विजिट हो जाती हैं, तो कह सकता हूं कि ये विजिटेड हो चुके हैं। यहां पे भी कह सकता हूं इस वाले के लिए कि ये दो विजिटेड हो चुके हैं। अब अनविजिटेड वाले ये बचे हैं, ये अनविजिटेड हैं। हाँ जी, तो मैं इसी एरे के अंदर सारे चेंजेस कर रहा हूं, बाकी किसी के अंदर नहीं कर रहा हूं, और इस तरीके से मैं अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पा रहा हूं। मुझे इस एरो से पता चल जा रहा है, इस एरो से कि भैया ये विजिट हो चुके हैं, ठीक है, इसके पहले वाले विजिटेड हैं और इसके बाद वाले अनविजिटेड हैं, तो वही आपस में आगे पीछे का खेल करेंगे, बाकी किसी को छेड़ने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? क्योंकि मैं इसलिए तो इनका ट्रैक रख रहा था टाइम का, जो ये जो ये विजिटेड किसका ट्रैक रख रहा था, जो विजिट हो चुके हैं। तो भैया ये जो दिखाएगा कि इसके पहले वाले विजिट हो चुके हैं, इसके बाद वाले जो होंगे वो विजिटेड नहीं है। क्लियर? हाँ जी भैया, तो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कैसे करेंगे वो देखते हैं। मुझे क्या करना है, बहुत सिंपल सा है, इंट्यूशन मैंने समझा दिया आपको। वन टू थ्री, सबसे पहले इस पोजीशन के लिए लड़ाई होगी, ठीक है। तो इस पोजीशन में कौन कौन आ सकता है, वन टू और थ्री में से कोई भी आ सकता है। हाँ जी भैया, तो देखो उसका लॉजिक क्या लिखूंगा कि भैया पहला मैं इस वाली पोजीशन वाले को फिक्स करूंगा, ठीक है, पहले फर्स्ट पोजीशन, तो मैं बोलूंगा वन को वन के साथ स्वैप कर दो, एक बार वन को टू के साथ कर दो, एक बार वन को थ्री के साथ स्वैप कर दो, ठीक। हाँ जी भैया, ये स्वैप क्यों बोला अभी कुछ देर में समझ आएगा। तो मान लो अगर मैं वन को वन ही के साथ स्वैप करता हूं वहीं पर रहेगा। हाँ जी भैया, तो ये वन टू थ्री का ऐसे ही रहेगा। हाँ जी भैया, वन को टू के साथ स्वैप कर दो, क्योंकि मुझे पता है टू को फर्स्ट पोजीशन में आना है। क्लियर है? हाँ जी भैया, वन को थ्री के साथ स्वैप कर दो।
क्लियर है? हाँ जी भैया, जैसे हमने प्रीवियस वाले में देखा था कि फर्स्ट पोजीशन में वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, ठीक। हाँ जी भैया, अब मैं जब इस लेवल पर आ गया तो मुझे पता है इनकी पोजीशन फिक्स हो चुकी है, इनकी पोजीशन फिक्स हो चुकी है, ठीक, ये विजिटेड है। अब मुझे किसके लिए करना है? सेकंड पोजीशन के लिए, सेकंड पोजीशन के लिए, सेकंड पोजीशन के लिए, ठीक है। सेकंड पोजीशन में कौन आ सकता है? ये तो टू आ सकता है या फिर थ्री आ सकता है, ये नहीं आ सकता क्योंकि ये ऑलरेडी विजिटेड है, ठीक। हाँ जी भैया, ये नहीं हो सकता ना क्योंकि इसकी पोजीशन फिक्स हो चुकी है। पहले इस वाले लेवल में इसकी पोजीशन फिक्स करी, इस वाले लेवल पे इनकी पोजीशन फिक्स करूंगा, ठीक। हाँ, तो जिसको एरो पॉइंट कर रहा है तो यहां पे क्या आ सकता है? या तो टू आ सकता है या तो थ्री आ सकता है, यही होगा। हाँ जी भैया, वन टू थ्री, ठीक, और यहां पे वन थ्री टू, क्लियर। हाँ जी भैया, मुझे पता है इन दोनों की पोजीशन फिक्स हो चुकी है और ये विजिटेड भी हो चुके हैं। अब इसका नंबर है, अब इसका नंबर है, क्लियर है। हाँ जी भैया, अब इस वाले स्टेप में मैं कैसे आऊंगा? पहले टू को टू के साथ स्वाइप करो, फिर टू को थ्री के साथ स्वाइप करो, क्लियर। हाँ जी भैया, तो एक बार टू को टू के साथ स्वाइप करा, यहां पे आ गया, एक बार टू को थ्री के साथ स्वाइप करा, यहां पे आ गया, क्लियर। हाँ जी भैया, सेम कहानी यहां पे, इसकी पहले वन को वन के साथ स्वाइप करो तो वो वैसे ही रहेगा, फिर वन को थ्री के साथ स्वाइप करो, क्लियर है। हाँ जी भैया, क्लियर है। अब मुझे पता है कि भाई यहां तक इससे पहले वाले विजिट हो चुके हैं, अब इसका नंबर है, इससे पहले वाले विजिट हो चुके हैं, अब इसका नंबर है। सेम कहानी इसकी, पहले टू को टू के साथ, फिर टू को वन के साथ स्वाइप करो। क्यों स्वाइप करना है, क्यों स्वाइप करना है? क्योंकि मुझे पता है वैल्यू इसी पोजीशन पे आएगी, ठीक। तो एक बार यहां पे टू आएगा, एक बार यहां पे वन आएगा, क्लियर है, इसलिए स्वाइप कर रहा हूं। तो थ्री टू वन, ठीक। हाँ जी भैया, अब इसका नंबर है, सेम कहानी इसकी, थ्री वन टू। अब इसके लिए, अब सेम स्टोरी इसके लिए दोहराऊंगा, इसके लिए अब थ्री को थ्री के साथ स्वाइप करो क्योंकि थ्री थ्री के साथ ही स्वाइप होगा, तो मेरे पास वन टू थ्री रहेगा, ठीक है। टू को टू के साथ स्वाइप करो, वन थ्री टू ही रहेगा। थ्री को थ्री के साथ स्वाइप करो, टू वन थ्री रहेगा। वन को वन के साथ स्वाइप करो, टू थ्री वन रहेगा, क्लियर। एक दो तीन चार, वन को वन के साथ, क्योंकि अगली पोजीशन यहीं पे बननी है, और लास्ट वाले को भी ऐसी।
अब ये आगे चला जाएगा, ये आगे चला जाएगा। तो मैं देख पा रहा हूं हर एक लेवल पे वो आगे चला जा रहा है। जैसे ही वो एरे से बाहर गया मैं रुक जाऊंगा, मुझे मेरा आंसर मिल चुके हैं इस तरीके से। क्लियर है? हाँ जी भैया। भैया ये स्वैप वाला क्लियर नहीं है, इस स्वैप वाले को दोबारा समझाओ। देखो इस पोजीशन में कौन सा एलिमेंट आ सकता है, खुद गेस करो। यहाँ पे वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, है ना। तो मैंने बोला यहां से ही लेके यहां तक, ठीक है। पहले वन को वन के साथ स्वाइप करो तो मुझे ये मिल जाएगा, वन को टू के साथ स्वाइप करो ये मिल जाएगा, वन को थ्री के साथ स्वाइप करो ये वाला मिल जाएगा। इसलिए मैंने करा है ताकि एक लॉजिक बिल्ड हो, ठीक। फिर मैं यहां पे आया, मुझे पता मुझे सेकंड पोजीशन को फिक्स करना है, ठीक। सेकंड पोजीशन को कैसे फिक्स करूंगा, मुझे पता है इससे पहले वाले को मैं देख चुका हूं, इनकी पोजीशन फिक्स हो चुकी है, अब इसको करना है। तो मैंने क्या बोला, इस टू को टू के साथ स्वाइप करो, टू को थ्री के साथ स्वाइप करो, ठीक। फिर वन को वन के साथ स्वाइप करो, वन को थ्री के साथ स्वाइप करो, टू को टू के साथ स्वाइप करो, टू को वन के साथ स्वाइप करो। और ये प्रोसेस मैं फॉलो करता गया, मुझे मेरा आंसर मिल गया, जैसे मैंने प्रीवियस वाले को किया था, ठीक है। अब मुझे यहां पे ना तो टाइम की जरूरत है ना वो विजिटेड की जरूरत है। कैसे मैंने इनको हैंडल किया वो भी हमने सीख लिया। विजिटेड सिंपली क्या रख रहा था कि कितने एलिमेंट विजिट हो चुके हैं। जैसे मेरे दो एलिमेंट विजिट हो चुके हैं, तो भैया अगर दो एलिमेंट आपके विजिट हो चुके हैं तो भाई वो पहली दो पोजीशन में प्रेजेंट होंगे कि ये विजिटेड है, इन पे छेड़ना नहीं है, पहली दो पोजीशन में विजिटेड है। और जो अनविजिटेड है वो उसके बाद है, जिसको ये पॉइंटर पॉइंट कर रहा है कि उसके बाद वाले सारे अनविजिटेड है। इस वाले स्टेप की बात करूं, यहां तक कितने विजिट हो चुके होते हैं, एक विजिट हो चुका है तो विजिट ये रहा, ठीक है। अनविजिटेड कौन है, यहां से लेके इसके बाद वाले सारे अनविजिटेड है। इस तरीके से मैंने प्रॉब्लम सॉल्व करी। तो मैंने सिंपली क्या किया कि जो विजिट हो चुके हैं उनको मैंने पहले लिख दिया, उनको क्या लिख दिया पहले, और ये एरो पॉइंट कर रहा है कि यहां से लेके वहां तक वाले सारे अनविजिटेड हैं, और आपकी प्रॉब्लम यूं रिजॉल्व हो गई। आई होप आपको ये समझ आया होगा। हाँ जी, मैं डायरेक्ट नहीं कूदा, पहले हमने एक लॉजिक क्रिएट किया, ठीक। हाँ जी भैया, और टाइम की तो मुझे रिक्वायरमेंट नहीं दी क्योंकि मैं इसी एरे के अंदर सारी चेंजेस कर रहा हूं। तो अगर ये कॉन्सेप्ट चमका है तो लिख दो भैया चमक गया, चमका नहीं चमका? हाँ जी भैया चमका। चलो कोड पार्ट पे कूदते हैं, इसके नाम दे देता हूं परम्यूट। हाँ जी भैया, ठीक। क्या क्या चाहिए होगा यहाँ पे, गेस करिए। एक इंटीजर एरे, हाँ जी भैया, जिस एरे की मैं बात कर रहा हूं, और क्या क्या चाहिए होगा, एक जो फाइनल, इसको एक काम करते हैं, जो एरे इसको भी Vector की फॉर्म में लेते हैं, ठीक है। जो गिवन होगा उसको भी Vector की फॉर्म में लेते हैं, Vector इंटीजर एरे, ठीक। हाँ जी भैया, ऐसा रेफरेंस मैं इसको भेज रहा हूं, ठीक। और Vector Vector इंटीजर क्या होगा यहां पे, आंसर वाला मेरे आंसर को स्टोर कराएगा, ठीक। हाँ जी भैया, और लास्ट एक इंटीजर इंडेक्स, क्लियर है? हाँ जी भैया, इंडेक्स की रिक्वायरमेंट क्यों है, इंडेक्स ये वाला, ये वाला, क्लियर है? हाँ जी भैया, इनिशियल इंडेक्स जीरो रहेगा, ठीक। हाँ जी, अब मैं अंदर आ जाता हूं।
अब मैं वहां पे क्या काम कर रहा था, मैं वहां पे क्या काम कर रहा था उसको समझने की कोशिश करते हैं। जहां से ये मान लो अभी ये इसको पॉइंट कर रहा है, तो यहां से लेके यहां तक क्या एलिमेंट सबको स्वैप करना, किसके, जिसको ये पॉइंट कर रहा था, ठीक है, जिसको ये इंडेक्स पॉइंट कर रहा था। तो इंडेक्स को पहले इसी से करो, फिर इंडेक्स को इससे करो, फिर इंडेक्स वाले को इससे करो, एक एक करके सबको। जब मैं यहाँ पे था तो इंडेक्स वाला जिसको पॉइंट कर रहा था तो पहले इसको इसी से, फिर इसको इससे, यही कर रहा था। हाँ जी भैया, तो मैंने कहा वही मैं यहाँ पे करने वाला हूँ, ठीक है। फॉर लूप चलाना है सिंपल सा, integer i equal to index से कहां तक जाना है, आई लेस देन जो ये एरे का साइज होगा। क्लियर है? हाँ जी भैया। और आई प्लस प्लस, क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। क्या करा मैंने, सबसे पहले स्वैप करा, तो स्वैप मैंने लिख दिया किसको, ए आर आर आई को, किससे, ए आर आर इंडेक्स वाले से। क्लियर है? हाँ जी भैया, ये क्लियर है? हाँ जी भैया ये क्लियर है, है ना। जब मैंने स्वैप कर दिया उसके बाद मैंने क्या करा, सेम फंक्शन को कॉल कर दिया, परम्यूट ए आर आर अपना आंसर और अपना इंडेक्स प्लस वन। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है। और अब जब ये वापस आएगा इसको इसकी पहली की पोजीशन पे डाल दो, जैसे ये पहले था वैसे इसको कर दो, ए आर आर ऑफ इंडेक्स। ऐसा क्यों किया भैया, ये क्यों किया ये स्टेप? मैंने कहा जैसी पोजीशन में पहले था उसको वैसी पोजीशन में डाल दो। ऐसा क्यों किया अभी समझाता हूं। ये देखो, मान लो ये वन टू थ्री की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, ये मेरा ए आर आर है, ये मेरा ए आर आर है, ये, ये इसको पॉइंट कर रहा है। आई इक्वल टू क्या है मेरा, जीरो वन टू, इंडेक्स जीरो को पॉइंट कर रहा है, ठीक, और आई किसको पॉइंट कर रहा है बताइए, जीरो को। जीरो से लेकर कहां तक जाएगा, टू तक। यही कर रहा था मैंने, हाँ जी भैया। अब यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, सबसे पहले मान लो अज्यूम करो, ठीक है, मैं यहां पे प्रेजेंट हूं, इसी एरे के अंदर मैं चेंज करने वाला हूं। पहले वो क्या करेगा, जीरो वाला जीरो वाले इंडेक्स को एक्सचेंज कर दो जो वहां पे वैल्यू है, तो यहाँ पे वन से वन ही एक्सचेंज हुआ है, तो यहाँ पे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, तो मैंने इसी को यहाँ पे इसको पास कर दिया होगा, ठीक। फिर उसके बाद आई इक्वल टू वन के साथ एक्सचेंज करो किसको, इंडेक्स जीरो को, जिसको ये पॉइंट कर रहा है, इन दोनों को एक्सचेंज करो। जब इन दोनों को एक्सचेंज करूंगा तो मुझे पता है यहाँ पे टू आ जाएगा और यहाँ पे वन आ जाएगा, और यही यहाँ पे पास होगा। क्लियर है? हाँ जी भैया यही क्लियर है। तो मान लो अभी मैं एक और स्टेप गया, अब उसके बाद क्या होता है, आई इक्वल टू जीरो को जब आई की वैल्यू टू पहुंच गई तब ये क्या कहता है, इस टू को और इस थ्री को स्वैप करो। अगर इन दोनों को अगर मैंने स्वैप कर दिया तो ये ऐसे ही हो जाएगा ना कि थ्री वन और टू, लेकिन यहां पे क्या चाहिए था, थ्री टू वन। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि भाई जब मैंने टू और वन को एक्सचेंज किया, जब ये फंक्शन वापस आया तो भैया इनको दोबारा क्या कर दो, उसी पोजीशन पे लेके आ जाओ, ठीक है, जिस पोजीशन में ये पहले थे। तो पहले किस पोजीशन में थे ये, वन और टू की पोजीशन में, तो उसी पोजीशन पे लेके आओ उन्हें पहले।
ऐसे। इसलिए मैंने लिखा था कि जैसे फंक्शन कॉल ये वापस आया, इसको पहले वाली पोजीशन पे ले आओ। अब मैं इन दोनों को स्वैप करूंगा तो भैया ये थ्री यहां पे, ये वन यहां पे, इसको इसके साथ पास कर दिया। इसलिए तो जैसे ही आपने कॉल किया उसके बाद आपको उसकी ओरिजिनल पोजीशन में भी उसको लेके आना है। पहले तो आपने स्वैप किया, फंक्शन कॉल खत्म हुआ, जैसे ही खत्म हुआ फिर से आपने उसको उसकी ओरिजिनल पोजीशन में रख दिया। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब इसकी बेस कंडीशन क्या होगी? सिंपल सा बेस, तो जैसे मेरे इंडेक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एरे के साइज के बराबर। मुझे पता है रुक जाना है, रुक सकता हूं? हाँ जी भैया रुक सकता हूं। आंसर के अंदर क्या पुश बैक कर दूंगा? आंसर के अंदर पुश बैक कर दूंगा जो भी एआर के अंदर वैल्यू रखी गई है, और यहां से रिटर्न, बस। यहां पे वाइल लिख दो, ये यही है, यही है कोड। आई होप आपको समझ आया होगा। यहां पे हमने सिर्फ स्वैपिंग का इस्तेमाल किया। किसका इस्तेमाल किया? स्वैपिंग का। स्वैप करते जाओ। अगर एक थोड़ा सा बड़ा, बड़ा एग्जांपल लूं तो देखो यहां पे क्या हुआ होगा, वन टू थ्री और फोर, ठीक, मान लो चार वैल्यू है, ठीक है। तो पहला क्या होगा, इस पोजीशन में वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है। तो अगर वन को वन के साथ स्वाइप किया तो ये ऐसी रहेगा, ठीक। फिर यहां पे की बात करूं, वन को किस साथ स्वाइप किया, टू के साथ, तो टू वन थ्री फोर, क्लियर? हाँ जी भैया। वन को थ्री के साथ स्वाइप किया, वन ऐसे, ठीक। और लास्ट वाला वन को फोर के साथ स्वाइप किया, फोर टू थ्री वन, ठीक। अब मुझे पता है यहां पहले मैं यहां पे था इंडेक्स, अब इंडेक्स यहां पर आ जाएगा इस वाली पोजीशन पे, ठीक है। ये वाला अपनी पोजीशन फिक्स कर चुका है। अब मुझे सेकंड पोजीशन को फिक्स करना है, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन पहले मैं क्या करता हूं, चार वैल्यू रहती है ना मेरे पास, इस वाले पे मैं वैल्यू डाल चुका हूं। यहाँ पे वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है, वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है। अब मैं सेकंड पोजीशन की बात करूंगा, किसकी? सेकंड पोजीशन की। सेकंड पोजीशन में सेकंड पोजीशन में क्या आ सकते हैं, टू थ्री और फोर में से कोई भी यहाँ पे आ सकता है। तो एक बार टू को टू के साथ एक्सचेंज किया, टू को थ्री के साथ, टू को फोर के साथ। ये आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा ये पॉइंट जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। टू को मान लो थ्री के साथ एक्सचेंज किया, ठीक, हाँ जी। तो इस लेवल पे पहले दो उन्होंने अपनी पोजीशन फिक्स कर ली है, ठीक है, इन दोनों ने अपनी पोजीशन फिक्स कर ली है। अब मैं इस वाली पोजीशन की बात करूंगा। इस वाली पोजीशन में कौन कौन आ सकता है? टू भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है। कौन आ सकता है? टू भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है। फिर वही पहले टू को टू के साथ, टू को फोर के साथ। आई होप आपको क्लियर होगा कि कैसे हमने विजिटर वाले को हैंडल किया। क्लियर है ये? हाँ जी भैया। अब मुझे ये सेंस बना रहा है। अगर आज का कॉन्सेप्ट चमक गया तो लिख दो भैया मस्त करके चमक गया। अब हम चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे।
अब जो कोड मैंने बोर्ड में लिखा था वही मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है। ठीक, यहाँ पे मैंने एक आंसर ले लिया है जिसमें फाइनल आंसर स्टोर कराऊंगा और परम्यूट फंक्शन को कॉल कर दिया। परम्यूट फंक्शन यहाँ जाएगा और वो अपना काम को यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करा देगा। जो सेम टू सेम कोड मैंने वहां पे लिखा था वही मैंने यहाँ पे एग्जीक्यूट करवा दिया है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। इसको रन करते हैं। इसको अगर रन करूं देखते हैं हमारा आंसर क्या आता है। ओके, हमारे तीनों टेस्ट केसेस पास, सबमिट किया और हमें हमारा सॉल्यूशन मिल गया। आई होप आपको ये आज का वीडियो चमक गया होगा। चलो चलते हैं वीडियो की ओर वापस। आई होप आपको आज की वीडियो में काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर कुछ सीखा आज की वीडियो से कमेंट कर दो कि भैया सब चमक गया, बाप लेवल कॉन्सेप्ट था, थोड़ा बहुत शायद किसी बच्चे को दिक्कत आई होगी, कोई दिक्कत नहीं, प्रैक्टिस के साथ वो और ज्यादा हमारे स्ट्रांग हो जाएंगे। मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए, कैसे हम किस अप्रोच पे कैसे पहुंचे, मैंने उस अप्रोच को दूसरे अप्रोच से कैसे लिंक किया और लास्ट में मैंने उसको डायरेक्ट कैसे सॉल्व किया, मैंने आपको वो भी बता दिया है। आई होप आपकी वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला हो। आई होप आज की वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।